Hello friends, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं school uniform के लिए skirt cutting and stitching. तो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। तो ये देखिए, यहाँ हमने वन एंड हाफ मीटर फैब्रिक लिया है और इस तरह से एक फोल्ड करके इस तरह से रख लिया है। तो विड्थ देख लेते हैं फैब्रिक की। कुछ हैवी साइज बच्चे के लिए ये हम बना रहे हैं। तो ये देखिए, विड्थ पे इसकी नाप लेते हैं, विड्थ पे कितना है। तो विड्थ पे इसको आया है 54 इंच। ये देखिए, विड्थ पे 54 इंच। तो विड्थ वाइज इस तरह से हमने एक फोल्ड किया है। तो फ्रंट एंड दोनों साइड के लिए, बैक एंड फ्रंट के लिए। तो हमारा स्कर्ट की लेंथ रहेगा 11 इंच और हम ऊपर की मार्जिन, stitching मार्जिन के लिए हाफ इंच छोड़ेंगे यहाँ से, और नीचे की आप फोल्डिंग के लिए जितना देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। तो 11 इंच स्कर्ट की लेंथ है। टोटल हम मिला के लेंथ 15 इंच पे इसकी कट करेंगे। सो 11 इंच लेंथ स्कर्ट की लेंथ छोड़ के बाकी हम फोल्डिंग के लिए डाल देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से 15 इंच लेंथ लेके हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ से हम 15 इंच पे कट कर लेंगे और बीच से दोनों को अलग कर लेंगे, बीच से कट करके। इसके बाद हम प्लेट्स की नाप लेंगे। तो प्लेट्स की नाप इस तरह से साइड से हम एक सीधी लाइन ड्रा कर देंगे और इसके बाद हम प्लेट्स की नाप लेंगे। तो सबसे पहले प्लेट्स के लिए हम 5 इंच पे एक निशान लगाएंगे और इसके बाद 2 इंच पे निशान लगाएंगे और इसके बाद 5 इंच, इस तरह से 5 इंच, 2 इंच, 5 इंच, 2 इंच इस तरह से निशान लगाएंगे। तो ये देखिए, इस तरह से प्लेट्स को अच्छे से पिन से सिक्योर कर लेंगे। ये देखिए, 5 इंच अंदर डाल के 2 इंच की प्लेट्स डालेंगे और इस तरह से पिन से सिक्योर करके हम अच्छे से स्टिच कर लेंगे। एक स्टिच लगा देंगे, कच्चा स्टिच। तो ये देखिए, दोनों साइड को हमने रेडी कर लिया प्लेट्स डाल के इस तरह से। तो हमें हमारे वेस्ट की नाप के बड़ा हिसाब से हमें प्लेट्स डालनी है। आपकी वेस्ट की नाप जितना है उसी हिसाब से आपको प्लेट्स डालनी है। तो अब हम यहाँ ये देखिए, फ्रंट की बेल्ट के लिए कट करेंगे। टॉप पार्ट की स्कर्ट की टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फ्रंट पार्ट को इस तरह से हम लेंगे और लेंथ पे 9 इंच लेंगे।
ये देखिए नाइन इंच पे एक निशान लगाया और एक फोल्ड करके हमें डबल फैब्रिक लेना है। तो इस तरह से फोल्ड करके हमने रखा है, फोल्ड करके हमें नाइन इंच पे, तो विड्थ पे भी नाइन इंच है और लेंथ पे भी नाइन इंच है। तो इसको हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, नेक पे राउंड शेप में इस तरह से और एक फोल्ड करेंगे और मिडिल में हम ये देखिए नेक की राउंड शेप दे देंगे। तो नेक के लिए हम टू इंच पे इस तरह से एक निशान लगाएँगे और नेक की कट कर लेंगे। तो नीचे की तरफ हम थ्री इंच देंगे। नेक की width two inch and deep हम थ्री इंच देंगे। तो इस तरह से राउंड शेप में हम कट कर लेंगे। तो अब थ्री इंच पे कट करेंगे, बाद में देखेंगे अगर कम पड़ रहा है तो और थोड़ा सा डीप कर देंगे इसकी। तो इसको अब चारों तरफ से हमें नीचे की तरफ ओपन रखे, तीन साइड से हमें स्टिच कर लेनी है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, वन इंच एक फैब्रिक पीस कट करेंगे, वन इंच, और लेंथ आप यहाँ पे जितना है सब ले लेंगे। तो यहाँ हम बेल्ट के लिए लूप कट करेंगे, लूपी के लिए वन इंच फैब्रिक को कट करेंगे। तो इसको इस तरह से वन इंच पे कट करके हम अंदर की तरफ स्टिच करके इसको पलट देंगे। तो इससे हम लूपी बनाएंगे बेल्ट के लिए। अब हमें वेस्ट की बेल्ट की कट करना है। तो वेस्ट हमारा 28 इंच है, तो 28 इंच के हिसाब से हमें कट करना है। तो 28 इंच यहाँ एक निशान लगाया और लूज हम ये देखिए लूजिंग के लिए यहाँ हमने 3 इंच, तो वेस्ट बेल्ट को हम 3 इंच लूज देंगे यहाँ से साइड से। इस पे हम हुक लगाएंगे और दोनों साइड से थ्री इंच लूज देंगे और फाइव इंच विड्थ दे के हम बेल्ट के लिए कट कर लेंगे। तो हमारा बेल्ट की हाँ, साइज आ जाएगा टू इंच। तो टोटल स्कर्ट की हमें लेंथ आएगा थर्टीन इंच। तो हम नीचे के प्लेट्स के लिए इलेवन इंच दिया है और बेल्ट देंगे टू इंच बेल्ट। तो इसके लिए हमने फाइव इंच पे कट किया, अंदर की stitching मार्जिन में जा, जाएगा half inch, half inch, half inch छोड़ के वन इंच जाएगा, तो बाकी रहेगा फोर इंच। तो टू इंच आ जाएगा दोनों साइड में फोल्ड करके। तो टोटल स्कर्ट की लेंथ आएगा थर्टीन इंच। तो अब इसको इस तरह से कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से फोल्ड करके स्टिच डालनी है हमें और बेल्ट इस तरह से आएगा।
अब हम बाकी जो फैब्रिक रह गया है इससे हम क्या करेंगे, बैक के लिए बेल्ट रेडी करेंगे। तो दो बेल्ट हम रेडी करेंगे। तो लेंथ देंगे 19 इंच और विड्थ पे 5 इंच देके दो हमने कट कर लेनी है। तो यहाँ से विड्थ पे 5 इंच देंगे और 19 इंच लेंथ लेके हम फैब्रिक को कट कर लेंगे। तो अब इस तरह से लाइन खींच लिया है, इस पे कट कर लेंगे दोनों को। तो टू पीस फैब्रिक हमने nine inch, 19 inch and 5 inch cut कर लिया है। तो अब ये देखिए लूप, लूपी के लिए हमने फैब्रिक को इस तरह से स्टिच करनी है। तो इस तरह से स्टिच करके बाद में इसको हम, हम पलट देंगे। तो ये देखिए राइट साइड पे टर्न कर दिया है हमने। अब हम इसको थ्री एंड हाफ इंच इस तरह से three and half inch pieces cut कर लेंगे। अब हम वेस्ट की बेल्ट के लिए ये देखिए जो 5 इंच फैब्रिक विड्थ पे कट किया था इसको मिडिल में हमने इस तरह से कट कर लिया, दोनों को दो पार्ट कर लिया। और इसकी लेंथ हम वेस्ट की नाप हमारा 28 इंच है, तो लूजिंग देके हमने इसको इस तरह से कट कर लिया और लूपी को भी कट कर लिया। अब लूपी को यहाँ से स्टिच करेंगे वेस्ट की बेल्ट के साथ। अब हम बेल्ट फ्रंट की जो बेल्ट हम यूज़ करेंगे तो इसको हम इस तरह से साइड से स्टिच करेंगे। नेक पे हमने और भी थोड़ा डीप किया है, तो 3 इंच हमारा कम पड़ जाता, इसके लिए और भी हमने डीप किया है। तो इस तरह से थ्री, थ्री साइड से हमें स्टिच करनी है और नीचे की तरफ हम इसको राइट साइड में टर्न कर देंगे। नीचे की तरफ हमने ओपन रखा है। अब हम नेक पे छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे। तो यहाँ पे कोने पे हमने इस तरह से, उम, कट्स लगा दिया फैब्रिक को, और नेक पे भी हम छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे।
और अब इसको राइट साइड पे हम टर्न कर देंगे। तो इस तरह से हमें इसको राइट साइड पे टर्न कर देनी है और इसको हम वेस्ट की बेल्ट के साथ स्टिच करेंगे मिला के। तो वेस्ट की बेल्ट को, बेल्ट की जो दूसरी पार्ट है उसके साथ हम अटैच करेंगे इसको। तो सबसे पहले हम वेस्ट की बेल्ट को इस तरह से मिडिल में जहाँ 28 साइज वेस्ट की है तो इसकी मिडिल हमें लेके एक निशान लगानी है। तो ये देखिए इस तरह से हम मिडिल मार्क करेंगे बेल्ट की। तो इसके बाद हमें इसकी भी मिडिल और एक यहाँ से लेंगे और मिडिल मार्क करेंगे और इसकी ये ये मिडिल मार्क और हमें फ्रंट की जो बेल्ट रेडी किया है इसकी मिडिल मार्क करेंगे। आप दोनों की इस मिडिल मार्क को मिलाते हुए हमें स्टिच करनी है और इसके साथ हमें लूपी को टच करनी है। लूपी को साथ में लेते हुए हमें स्टिच करनी है। तो फोर इंच फोर इंच की दूरी पे हमें लूपी को लगाएंगे। तो ये देखिए इसके साथ हमने दो लूपी ऐड कर लिया है, स्टिच कर लिया है। तो मिडिल से टू इंच आ रहा है तो एक लूपी से दूसरी लूपी की गैप हमें फोर इंच रखनी है। तो ये देखिए यहाँ से फोर इंच दूरी पे हमने और एक लगानी है। इस तरह से जितनी भी लूपी है इन सबको हमें फोर इंच फोर इंच दूरी पे हम स्टिच कर लेनी है। तो लूपी को स्टिच कर लिया है, लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, बैक की जो बेल्ट है इसको हम अटैच करेंगे वेस्ट की बेल्ट के साथ। तो इसको ये देखिए इसकी इस तरह से फोल्ड करके रखे हमें मिडिल मार्क जहाँ निशान लगाया था यहाँ देखनी है। तो मिडिल मार्क जहाँ वेस्ट की मिडिल मार्क जहाँ लगाया था यहाँ पे हमें एक छोटे से कट्स लगा देनी है ताकि बाद में हमारा निशान लगाया अगर ये मिट ना जाए, मिट जाए तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरह से कट्स लगाएंगे। तो बैक की जो बेल्ट हमने कट किया था इसको भी साइड से हमने स्टिच करने करनी है और इसको स्टिच करके हमें राइट साइड में टर्न कर देनी है।
तो ये देखिए इसको राइट साइड में टर्न कर दिया और चारों तरफ से हमने टॉप स्टिच भी लगा दिया है। अब इसको इस तरह से ये देखिए इसी तरह से क्रॉस में स्टिच करनी है, तो क्रॉस हमें बनानी है। तो ये देखिए क्रॉस पे हमें वेस्ट पे अटैच कर दिया है और बेल्ट की जो दूसरी पार्ट है वेस्ट बेल्ट की, इसको अब इसके ऊपर हमें स्टिच करनी है इसी तरह से। तो वेस्ट बेल्ट की दोनों साइड को हमें जॉइंट लगा देनी है, जॉइंट की stitching डाल देनी है। तो अब इन लोपियों को इस दूसरी साइड में इस तरह से स्टिच कर देनी है। तो इसी तरह से इस साइड पे भी स्टिच लगा देनी है। तो ये देखिए हमने स्टिच कर लिया है। अब हमें जो बटम पार्ट से वेस्ट की बेल्ट को अटैच करनी है। तो इसको भी हम मिडिल में स्टिच डाल दिया है, दोनों पार्ट्स को जॉइन करनी है और मिडिल मार्क करनी है। वेस्ट की मिडिल मार्क को मिलाते हुए हमें बॉटम की मिडिल मार्क को दोनों को मिलाते हुए इस तरह से हमें स्टिच करनी है। तो ये देखिए इस तरह से ध्यान से हमें इस तरह से अच्छे से सेट करके हमें स्टिच करनी है। तो यहाँ हमने पिन से इस तरह से पहले सिक्योर कर लिया है और इसके बाद स्टिच डालेंगे। तो अब दूसरी साइड को इस तरह से टर्न करनी है और इसको अंदर की तरफ stitching को डाल के हमें टॉप स्टिच लगा देनी है। ये देखिए इस तरह से इसके ऊपर हमें स्टिच लगानी है। तो अब हमारा वेस्ट की बेल्ट अटैच हो गई है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये देखिए फोर इंच बेल्ट से फोर इंच नीचे हमें ओपन रखना है यहाँ तक, और यहाँ तक हमें स्टिच डाल देनी है दोनों साइड को मिलाते हुए।
तो इस तरह से यहाँ से स्टिच करनी है। तो ये देखिए स्टिच कर लिया है। अब नीचे की तरफ हमें फोल्ड करके स्टिच करनी है। तो लेंथ देख लेंगे हमारा टोटल थर्टीन इंच आ रहा है कि नहीं। तो थर्टीन इंच जहाँ आ रहा है यहाँ से हमें नीचे जो जितना भी फैब्रिक है इसको फोल्ड करके स्टिच करनी है। अब हमें हुक को लगाना है, हुक एंड ये देखिए, तो रेडीमेड हुक को हम लगाएंगे। तो इस तरह से इसको अच्छे से सेट करके हमें यहाँ पे लगा देनी है। तो हुक लगाना बहुत ही इजी है, आप जैसे भी लगा सकते हैं। तो वेस्ट पे हुक लगा दिया है हमने। अब हमें बेल्ट पे ये देखिए आई एंड बटन्स लगानी है। तो इस आई एंड बटन्स के लिए हमने निशान लगा दिया है। तो मशीन से स्टिच करके हमें आई एंड बटन को लगाएंगे। तो बटन को भी मशीन से हम स्टिच करेंगे और आई को भी मशीन से हम बनाएंगे। तो इसको यहाँ से बटन को यहाँ से रख के हमें निशान लगा देनी है आई के लिए। तो दोनों साइड पे इस तरह से हमने निशान लगा देनी है और इसके बाद हमें मशीन से स्टिच करके लगानी है आई को। और अब यहाँ हम नॉर्मल फीट को हटाएंगे और आई एंड आई फीट को यूज़ करेंगे मशीन के लिए, मशीन में। तो अब हम आई को स्टिच करेंगे। तो ये है आई फीट, इसको हम सेट करके स्टिच कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मशीन पे इस तरह से स्टिच करनी है। तो पहले हम मिडिल की स्टिच लगाएंगे, इसके बाद लेफ्ट साइड पे सेट करेंगे और इसके बाद हम राइट साइड पे सेट करेंगे। तो अब लेफ्ट साइड की stitching हो रही है आई की, और इसके बाद हम मिडिल की फिर से करेंगे और इसके बाद हम राइट से करेंगे। तो ये देखिए हमारा stitching हो गई है। सेम इसी तरह दूसरी साइड पे भी हमें स्टिच कर लेनी है।
अब इसको यहाँ से मिडिल से कट्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से कट कर लेंगे तो हमारा बन गया है। अब ये देखिए बटन्स भी अंदर जा रही है अच्छे से। तो अब इसको भी स्टिच कर लेंगे सेम मेथड से। तो ये देखिए दूसरी साइड को भी हमने स्टिच कर लिया और इसको भी इस तरह से मिडिल से कट कर लिया और दोनों हमारा बन के तैयार हो गया है। अब बटन स्टिच करने के लिए बटन की फिट को लगाएंगे और बटन स्टिच करेंगे। तो ये देखिए बटन फिट को लगा दिया है। अब यहाँ से बटन को स्टिच करेंगे। तो मशीन से बहुत ही इजी तरीके से बटन एंड आई को स्टिच कर, करना है। बहुत ही इजी तरीके से कर सकते हैं आप। टाइम भी बच सकता है आपका, टाइम भी बच जाएगा, बहुत ही टाइम बच जाता है। अगर हैंड स्टिच करेंगे तो बहुत टाइम भी ज़्यादा लगेगा, मशीन से करेंगे तो टाइम कम लगता है। तो ये देखिए बटन को हमने स्टिच कर लिया है। अब बटन्स को इस तरह से आई के अंदर डाल के देखेंगे, दोनों को हमने स्टिच कर लिया है तो हमारा स्कर्ट बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, skirt cutting and stitching कैसा लगा वीडियो आप कमेंट्स में फीडबैक दीजिए और वीडियो को थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को भी क्लिक करके रखिए ताकि आगे मेरे जो भी नए वीडियो आए तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। Thank you friends, thank you for watching, have a nice day. और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए मेरे वीडियो को और शेयर करना मत भूलिए।